हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग एट क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे जो Jcert Ranchi Jharkhand text book पर बेस्ड है। आज हम लोग देखेंगे प्रश्नावली 14.2 का छह नंबर से। बाकी जो क्वेश्चन है जितना भी 14.2 में है सभी मेरे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, आप वहां से जाकर बाकी क्वेश्चन देख सकते हैं और सॉल्यूशन भी मिल जाएगा आपको। चलिए देखते हैं छह नंबर। किसी समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि समांतर भुजाओं में से एक 14 सेंटीमीटर हो तथा ऊंचाई 8 सेंटीमीटर हो तो दूसरी समांतर भुजा ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक समलंब चतुर्भुज है और समलंब चतुर्भुज कुछ इस तरीके से होता है जिसकी दो आमने सामने की भुजाएं समांतर होती है और दो असमांतर होती है। ये दोनों भुजा समांतर है। हम लोग नाम लिख देते हैं कुछ भी, ए बी सी डी। और यहाँ पर देखिए इसका क्षेत्रफल दिया गया है। क्षेत्रफल यहाँ लिखता हूं मैं, क्षेत्रफल बराबर दिया गया है एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। उसके बाद देखिए एक भुजा दिया गया है चौदह सेंटीमीटर। यहाँ पर पहली भुजा, पहली समांतर भुजा बराबर चौदह सेंटीमीटर। उसके बाद यहाँ पर ऊंचाई दिया गया है, ऊंचाई बराबर, ऊंचाई बराबर यहाँ दिया गया है देखिए आठ सेंटीमीटर, ये हो जाएगा आठ सेंटीमीटर। तो हमको दूसरी भुजा मतलब डी सी, ठीक ना, यहाँ पर डी सी दूसरी भुजा हमको ज्ञात करना है कितना होगा। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर देखिए क्षेत्रफल दिया गया है तो हम लोग क्षेत्रफल का फॉर्मूला पुट करेंगे और उसी से ये मैथ बनेगा। सबसे पहले लिखते हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुने दोनों भुजाओं का योग गुना ऊंचाई होता है। तो दोनों भुजा हम लोग ए प्लस बी लिख देते हैं, फिर गुना एच। पहली भुजा ए हो जाएगा मतलब चौदह, दूसरी भुजा यहाँ पर हो जाएगा जिसको निकालना है, और एच, एच मतलब यहाँ पर ऊंचाई होता है, यहाँ पर लंब डालकर ऊंचाई आठ सेंटीमीटर। यहाँ पर देखिए ऊंचाई आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर दिया गया है। अब हम लोग यहाँ पर समचतुर्भुज का क्षेत्रफल यहाँ पर दिया गया है, इसको लिखेंगे एक सौ छिहत्तर, फिर बराबर देकर एक बटे दो गुना ए प्लस बी, ए मतलब पहली भुजा, यहाँ पर चौदह, फिर प्लस बी, बी का मान तो निकाला हम लोग, इसलिए बी उसको बी ही लिख देना है। फिर गुना एच, एच बराबर दिया गया है यहाँ पर आठ। अब इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखिए यहाँ पर दो है और यहाँ पर चार है, दोनों को काट देते हैं, कट जाएगा, दो एका दो, दो दूना चार। उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं, एक सौ छिहत्तर बराबर ये हो गया चौदह जोड़ बी गुना चार। अब चार को हम लोग बराबर के इधर ले आएंगे तो यहाँ पर गुना है, बराबर का दूसरे साइड आकर भाग हो जाएगा। एक सौ छिहत्तर बराबर यहाँ पर चौदह जोड़ बी, और ये वाला चार को यहाँ ना लिखकर इधर लाएंगे, यहाँ पर गुना है इसलिए इधर भाग हो जाएगा। अब इसको काट देंगे चार से, चार का चार, फिर चार चौके सोलह, एक बच गया, इधर चला जाएगा तो फिर चार चौके सोलह हो जाएगा। इस तरह चौवालीस बच गया है। यहाँ पर लिखते हैं चौवालीस बराबर यहाँ पर चौदह जोड़ छः। उसके बाद अभी चौदह को इधर ले आएंगे हम लोग तो बी इधर रह जाएगा, चौदह को इधर लाएंगे तो हो जाएगा चौवालीस माइनस चौदह बराबर बी। चार में चार माइनस करने से जीरो और चार में एक माइनस करेंगे तो तीन, इस तरह बी बराबर हो गया तीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लिख सकते हैं बी बराबर तीस सेंटीमीटर। फिर फाइनल आंसर लिखेंगे, अतः अतः समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज की दूसरी समांतर भुजा, दूसरी समांतर भुजा बराबर तीस सेंटीमीटर। और ये हो गया हमारा आंसर। फिर अगला बढ़ते हैं सातवां नंबर पर। सातवां नंबर का सवाल है, एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाओं में से एक भुजा दूसरी भुजा से दोगुनी है, यदि इसका क्षेत्रफल एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर तथा ऊंचाई आठ सेंटीमीटर हो तो समांतर भुजाओं की लंबाई ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक समलंब चतुर्भुज है जिसका समांतर भुजाओं का मतलब यहाँ पर कुछ ट्रिक दिया गया है, कुछ हिंट्स दिया गया है कि एक भुजा दूसरी भुजा से दोगुनी है। तो चलिए लिखते हैं। यहाँ पर समांतर चतुर्भुज सबसे पहले हम लोग ड्रॉ करते हैं। ये हो गया एक समांतर चतुर्भुज और यहाँ पर ये हो गया इसका ऊंचाई, ये हो गया पहली भुजा, यहाँ पर ए बी हो गया पहली भुजा और सी डी हो गया दूसरी भुजा। यहाँ पर पहली भुजा अगर एक्स है, ठीक ना, तो दूसरी भुजा हमारा क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। यहाँ पर लिखा गया है कि दो गुनी है, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स। तो लिखते हैं, चलिए, माना पहली समांतर भुजा बराबर एक्स, तब हो जाएगा दूसरी समांतर भुजा बराबर टू एक्स। इतना क्लियर है। इसके बाद हम लोग के पास दिया गया है क्षेत्रफल, तो लिखते हैं समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर ऊंचाई, ऊंचाई दिया गया है, ऊंचाई बराबर यहाँ पर आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, यहाँ पर हो जाएगा आठ सेंटीमीटर। तो हम लोग को ज्ञात करना है समांतर भुजाओं की लंबाई, मतलब ये दोनों भुजाओं की लंबाई ज्ञात करना है। तो चलिए फॉर्मूला लिखते हैं। यहाँ पर जब दिया गया है क्षेत्रफल, ठीक ना, क्षेत्रफल दिया गया है, इसलिए क्षेत्रफल का फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे। अगर यहाँ पर हिंट्स में जो देगा ना उसी का हम लोग को फॉर्मूला लिखना है। यहाँ पर क्षेत्रफल दिया गया है इसलिए क्षेत्रफल लिखेंगे। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर हो जाता है एक बटे दो गुनी ए प्लस बी गुनी एच। यहाँ पर ए पहली भुजा है और बी दूसरी भुजा है, इसको याद रखना है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल दिया गया है यहाँ पर एक सौ अड़सठ, इसको लिखते हैं एक सौ अड़सठ बराबर एक बटे दो गुनी ए प्लस बी, यहाँ पर ए दिया गया है एक्स और बी, बी दूसरी भुजा two x plus two x ये दिया गया है, ठीक ना। हम लोग मान लिए हैं, मतलब एक्स और टू एक्स मानने हैं, पहली भुजा है एक्स, दूसरी भुजा है टू एक्स। फिर यहाँ पर गुना एच, एच हम लोग को दिया गया है कितना है, यहाँ पर देखिए आठ सेंटीमीटर, इसको लिख देंगे आठ। अब इसको काट देते हैं दो को और आठ को, दो एक दो, दो चौके आठ, फिर बराबर देकर इधर एक सौ अड़सठ हो जाएगा। फिर यहाँ देखिए एक्स प्लस टू यहाँ पर है, फिर फोर है, इसको लिख देंगे एक्स प्लस टू एक्स, इंटू यहाँ पर है फोर हो गया। अब हम लोग यहाँ पर फोर को इधर ले आएँगे। एक्चुअल में यहाँ पर इंटू है, देखिए इंटू है तो यहाँ पर इंटू है, और फोर को इधर लाएँगे, बराबर से इधर लाएँगे तो भाग में हो जाएगा। यहाँ पर वन सिक्सटी एट बटे चार हो गया। उसके बाद इसको लिखेंगे x प्लस टू एक्स, इसको लिखते हैं एक्स प्लस टू एक्स। अब इसको हम लोग काट देंगे, चार का चार, चार चौके सोलह, फिर आठ है, चार दुना आठ, बयालीस हो गया। अब दोनों को जोड़ देंगे हम लोग, यहाँ पर ऐड हो जाएगा क्योंकि इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, यहाँ पर एक एक्स और दो एक्स, टोटल तीन एक्स हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा बयालीस। अब देखिए एक्स को इधर ही छोड़ देते हैं और तीन को इधर ले आएँगे, एक्स और तीन के बीच में यहाँ पर गुना है तो इधर आकर भाग हो जाएगा, बयालीस बट्टे तीन हो जाएगा। फिर काट देंगे इसको, तीन एक का तीन, फिर तीन एक का तीन, यहाँ पर एक बच गया, एक इधर चला गया दो के साथ तो बारह हो गया, तीन चौके बारह। तो इस तरह x बराबर चौदह लिख सकते हैं हम लोग, x बराबर हो गया चौदह। उसके बाद अतः लिखते हैं फाइनल आंसर, अतः समांतर भुजा ज्ञात करना था, समांतर भुजाएँ बराबर पहला समांतर भुजा x माने थे हम लोग बराबर चौदह हो जाएगा, फिर हो जाएगा दूसरी समांतर भुजा, दूसरी समांतर भुजा बराबर यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स बराबर दो गुना, यहाँ पर देखिए एक्स, एक्स के स्थान पर यहाँ पर चौदह, इसलिए चौदह लिख देंगे, बराबर चौदह दुना हो जाएगा अट्ठाईस। तो इस तरह पहली भुजा यहाँ पर लिख सकते हैं, पहली पहली समांतर भुजा बराबर चौदह और दूसरी समांतर भुजा बराबर अट्ठाईस, ये दोनों हो गया हमारा आंसर। यहाँ पर सेंटीमीटर और यहाँ पर भी सेंटीमीटर। अब बढ़ते हैं अगला आठवां नंबर पर। आठ नंबर का सवाल है, एक समलंब के आकार के खेत ए बी सी डी की मेड़ की लंबाई 130 मीटर है, यदि बी सी बराबर बयालीस मीटर, सी डी बराबर 28 मीटर, ए डी बराबर 36 मीटर है, तो इस खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। भुजा ए बी मतलब यहाँ से लेकर ये वाला भुजा ए बी, समांतर भुजाएँ ए डी तथा बी सी पर लंब है, ठीक ना। ये यहाँ पर लंब डाला गया, यहाँ पर नब्बे डिग्री है और यही है ऊंचाई हमारा, ए बी ऊंचाई है यहाँ पर। चलिए लिखते हैं मान ए डी, ए डी कितना दिया गया है, देखिए छत्तीस, छत्तीस मीटर। उसके बाद फिर दिया गया है बी सी, बी सी बयालीस मीटर, फिर दिया गया है सी डी, सी डी अट्ठाईस मीटर। अब देखिए ए बी नहीं दिया गया है और ए बी हमारा ऊंचाई है, बिना ऊंचाई का समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना बहुत मुश्किल है, इसलिए हम लोग सबसे पहले लिखते हैं खेत का लंबाई, खेत की लंबाई, खेत की लंबाई बराबर सभी भुजाओं का योग हो जाएगा ए डी जोड़ सी डी जोड़ बी सी जोड़ ए बी, ए बी, इससे हम लोग का ए बी निकल जाएगा, ठीक ना। अब खेत की लंबाई कितना दिया गया है, 130 मीटर, 130 मीटर हो गया। फिर ए डी, ए डी का मान दिया गया है 36 मीटर। फिर, फिर देखिए सी डी, सी डी 28 मीटर, तो इसको लिख देना है 28 जोड़, फिर बी सी, यहाँ पर बी सी 42 मीटर दिया गया है इसलिए 42 जोड़ ए बी, ए बी तो निकालना है ए बी। अब देखिए 36, 28 और 42 तीनों को जोड़ देने से हो जाता है 106 प्लस यहाँ पर हो जाएगा ए बी, और इधर 130 को सेम लिख देना है। अब 106 को इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर प्लस है, 130 माइनस 106 बराबर यहाँ पर ए बी। अब 130 में हम लोग 106 घटा देंगे तो बचेगा 24 बराबर ए बी, तो ए बी बराबर 24 और यही है ऊंचाई, ठीक ना। तो चलिए आगे लिखते हैं अब समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुनी समांतर भुजाओं का योग होता है, ठीक ना, उसको हम लोग ए प्लस बी लिख देते हैं गुना एच। अब यहाँ पर एक बटे दो गुना समांतर भुजा ए और बी, ए है 36, बी है 42, दोनों को लिख देंगे 36 जोड़ 42 गुना एच। एच का मान कितना दिया गया है, अभी निकाले लोग 24, तो यहाँ पर 24 लिख देते हैं एच के स्थान पर, ये हो गया 24 बराबर। अब हम लोग 2 और 24 कट जाएगा इसलिए काट देंगे, दो एका दो, फिर दो एका दो, फिर चार है, दो दूना चार, तो 12 हो गया। अब हम लोग 36 जोड़ 42 गुना 12 बराबर, अब दोनों में ब्रैकेट है इसलिए पहले जोड़ लेंगे इसको, 6 में 2 जोड़ेंगे तो 8 हो जाएगा, फिर 3 में 4 जोड़ेंगे तो 7, फिर गुना 12। अब हम लोग 78 में 12 गुना करते हैं, 78 में 12 गुना करेंगे तो हो जाएगा 936। इस तरह 936 मीटर स्क्वायर, ये हो गया हमारा आंसर। अभी हम लोग 9 नंबर बनाने वाले हैं, ठीक ना। ध्यान दीजिए 9 नंबर का जितना भी आंसर, आंसर शीट में दिया गया है आपका बुक में, वह आंसर मैच नहीं करेगा, ठीक ना, क्योंकि पता नहीं क्यों, या तो क्वेश्चन में मिस्टेक है या फिर आंसर में मिस्टेक है। मेरा जो बुक है वह पुराना बुक है, हो सकता है कि आपका जो न्यू बुक आया है उसमें सही आंसर होगा, बट अभी जितना भी लोग नौ नंबर का बनाएँगे ए बी और सी नंबर, ठीक ना, ये मैच नहीं करेगा आंसर से, तो ज्यादा घबराना नहीं है। आंसर जो मैं यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ, अगर क्वेश्चन सही है तो आंसर भी सही है, और अगर क्वेश्चन ही गलत है तब तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। अब बढ़ते हैं नौ नंबर पर। नौ नंबर का सवाल दिया गया है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके समांतर भुजाएँ तथा ऊंचाई दिए गए हैं। यहाँ पर देखिए ए नंबर, समांतर भुजाएँ 12 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर और ऊंचाई है यहाँ पर 10 सेंटीमीटर। तो हम लोग को इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सबसे पहले एक डायग्राम बनाते हैं समलंब चतुर्भुज का, छोटा सा। यहाँ पर हो गया समलंब चतुर्भुज, जिसका पहला भुजा दिया गया है यहाँ पर 12 सेंटीमीटर, यहाँ पर है 12 सेंटीमीटर, ये छोटा है, फिर 20 ये बड़ा है, तो यहाँ पर 20 सेंटीमीटर ये हो जाएगा दूसरा समांतर भुजा। उसके बाद ऊंचाई, यहाँ पर ऊंचाई दिया गया है 10। तो हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुने समांतर भुजाओं का योग ए बी जोड़ फिर गुना गुना एच। फिर यहाँ पर मान बैठाएँगे हम लोग। अब देखिए एक बटे दो, एक बटे दो गुना ए बी, ए हमारा है बारह और बी है बीस, दोनों को जोड़ देंगे बारह जोड़ बीस ब्रैकेट, फिर गुना, फिर यहाँ पर एच है, एच ऊंचाई होता है, यहाँ पर दिया गया है दस सेंटीमीटर, इसको लिख देना है दस सेंटीमीटर। हम लोग दो और दस को काट देंगे, दो इक्का दो, फिर दो पच्चीस दस, और यहाँ पर देखिए बारह और बीस को हम लोग अभी जोड़ देंगे, बारह में हम लोग बीस जोड़ देंगे तो हो जाता है बत्तीस, फिर गुना यहाँ पर पाँच है, पाँच लिख दिए, अब इसको गुना कर देंगे, पाँच दूना दस, हाथ में एक, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, तो एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर ये हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं अगला दूसरा नंबर पर। दूसरा नंबर का सवाल है, समांतर भुजाएँ दिया गया है चौंतीस सेंटीमीटर तथा छियालीस सेंटीमीटर, फिर ऊंचाई दिया गया है चौबीस। एक समलंब चतुर्भुज बनाते हैं पहले, यहाँ पर हो गया समलंब चतुर्भुज, इसका पहला भुजा दिया गया है चौंतीस, ये हो गया चौंतीस और नीचे हो गया छियालीस सेंटीमीटर, फिर ऊंचाई, यहाँ पर ऊंचाई दिया गया है चौबीस सेंटीमीटर। तो हम लोग अब लिखते हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुनी समांतर भुजाओं का योग ए प्लस बी गुना ऊंचाई एच बराबर, और देखिए एक बटे दो गुना समांतर भुजा क्या है, चौंतीस और छियालीस, चौंतीस जोड़ छियालीस, फिर गुना एच, एच कितना दिया गया है चौबीस, तो यहाँ पर हो जाएगा चौबीस। फिर अभी हम लोग दो और चौबीस को काट देंगे, दो एक दो, फिर दो एक दो, फिर चार बच गया, दो दूना चार, तो बारह हो गया। अब देखिए चौंतीस में हम लोग छियालीस जोड़ देंगे, छह में चार जोड़ेंगे तो दस हो गया, जीरो हाथ में एक, चार में तीन जोड़ेंगे तो सात और हाथ में एक था आठ, तो इस अस्सी हो गया। फिर गुना, अब देखिए बारह को यहाँ पर लिख देंगे, फिर गुना कर देंगे हम लोग, बारह अठे छियानबे, फिर एक जीरो है वो जीरो यहाँ पर आ गया, तो नौ सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरह समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो गया नौ सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं सी नंबर पर। सी नंबर देखिए, समांतर भुजाएं बराबर एक मीटर और एक दशमलव दो मीटर और ऊंचाई दिया गया है यहाँ पर अस्सी सेंटीमीटर, ठीक ना। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अस्सी सेंटीमीटर को भी हम लोग मीटर में बदल देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा ऊंचाई बराबर अस्सी सेंटीमीटर बराबर, अब देखिए जब भी सेंटीमीटर को मीटर में बदलते हैं तो हम लोग सौ से भाग देते हैं, अस्सी बटा सौ, ये हो गया मीटर बराबर, जीरो जीरो कट गया, उसके बाद एक जीरो बच गया है, ठीक ना। इसको अच्छा से लिखते हैं, आठ बटे दस बराबर, अब देखिए एक जीरो है इसलिए आठ के बाद पॉइंट लग जाएगा, ठीक ना। फिर यहाँ पर जीरो, ये हो गया मीटर, तो ऊंचाई बराबर जीरो दशमलव आठ मीटर। अब हम लोग समलंब चतुर्भुज बनाते हैं, ये हो गया समलंब चतुर्भुज और इसका पहला समांतर भुजा एक मीटर, तो यहाँ पर एक मीटर और नीचे देखिए यहाँ पर एक दशमलव दो मीटर, एक दशमलव दो मीटर और ऊंचाई, ऊंचाई दिया गया है, अभी हम लोग निकाले हैं मीटर में जीरो दशमलव आठ मीटर। अब चलिए लिखते हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुनी समांतर भुजाओं का योग ए बी गुना एच, ये फॉर्मूला है, इसको याद कर लेना है आपको, बराबर एक बटे दो गुना, फिर देखिए ए प्लस बी मतलब एक मीटर और एक दशमलव दो मीटर को जोड़ देना है, एक प्लस एक दशमलव दो गुना, फिर ऊंचाई, ऊंचाई कितना है जीरो दशमलव आठ, जीरो दशमलव आठ। अब हम लोग दो और जीरो दशमलव आठ को काट देंगे, कट जाएगा, इसलिए दो एक दो, उसके बाद दो चौके आठ, लेकिन यहाँ पर पॉइंट था वह वाला पॉइंट को यहाँ पर लगा देंगे। फिर हम लोग इसको आगे फिर सॉल्व करेंगे, बराबर, फिर देखिए अभी बच गया है एक जोड़ एक दशमलव दो ब्रैकेट, फिर गुना जीरो दशमलव चार। अब हम लोग एक में एक दशमलव दो जोड़ देंगे, देखिए कैसे जुड़ेगा, एक दशमलव जीरो जीरो हो गया एक के लिए, फिर यहाँ पर दशमलव है तो यहाँ पर लग गया, फिर यहाँ पर एक, फिर इधर दो, उसके बाद इसको जोड़ देंगे हम लोग। तो यहाँ पर देखिए जीरो में दो जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, दशमलव लगेगा, फिर एक में एक जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, तो इस तरह हो गया दो दशमलव दो गुना जीरो दशमलव चार। अब इसका मतलब गुना कर देंगे, देखिए कैसे गुना होगा, यहाँ पर पॉइंट हो गया दो दशमलव दो गुना जीरो दशमलव चार। अब देखिए गुना करेंगे तो क्या होगा, दो चौके आठ हो जाएगा, फिर यहाँ पर भी दो चौके आठ हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए पॉइंट कितना बाद है, एक दो, टोटल एक दो के बाद तो यहाँ पर दो, फिर यहाँ पर जीरो, ठीक ना। तो इस तरह हो गया जीरो दशमलव आठ आठ मीटर स्क्वायर, इसका क्षेत्रफल हो गया गया। तो इस तरह जीरो दशमलव आठ आठ मीटर स्क्वायर ये हो गया इसका आंसर। तो इस तरह आज हम लोग एक्सरसाइज चौदह दशमलव दो का छह नंबर से लेकर सात नंबर तक कंप्लीट किए। अगर आपको कहीं पर दिक्कत हुई होगी तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी प्रॉब्लम सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। Thank you for watching my video.